नमस्कार प्यारे मित्रों, पशु परिचर भर्ती राजस्थान जीके की क्लासें आपको यूट्यूब पे मिल रही है निःशुल्क, विज्ञान की मिल रही है, पशुपालन की मिल रही है, लेकिन एक विषय ऐसा है जिसकी क्लासें निःशुल्क बहुत कम मात्रा में उपलब्ध करवाई जा रही है, वो है गणित विषय। दोस्तों मित्रों, गणित की वैसे तो तीन से चार क्लासें पहले हमने लगा दी थी निःशुल्क, लेकिन अब प्रतिदिन आपके सामने एक क्लास गणित की आएगी। एक क्लास जिसके अंदर वो ही क्वेश्चन देखेंगे जो एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है और कक्षा छः से लेकर दस तक का, जिनके अंदर कक्षा छः से दस तक की जो पुस्तकें हैं उनमें जो मैटर दिया हुआ है उनसे रिलेटेड क्वेश्चन जिनको हम ट्रिक के साथ अटेंड कर सकते हैं, वो ही क्वेश्चन इन क्लासों के अंदर रहेंगे। दोस्तों आज जो हमारा यहाँ पे प्यारा सा टॉपिक रहेगा, छोटा सा टॉपिक रहेगा, वो है प्रतिशत। मेरे को पता है जो साथी पशु परिचर भर्ती की तैयारी कर रहे हैं उनको ये टॉपिक बहुत ही हार्ड, बहुत ही कठिन लगता है, लेकिन मैं ये बोलता हूं कि आप दस क्वेश्चन लेकर आया हूं, ये दस क्वेश्चन और उनको हल करने का जो तरीका बताऊंगा उनको सीख लेना, आपको कभी भी हार्ड नहीं लगेगा। दोस्तों दस ट्रिक दस परसेंट, बेहतरीन ट्रिक रहेगी, बेहतरीन तरीका रहेगा। मैं ये चाहता हूं कि जो इस क्लास पे आ रहा है ना, उसके जो भी साथी, चाहे भाई बहन हो, चाहे दोस्त हो, चाहे कोई रिश्तेदार हो, अगर तैयारी कर रहे हैं पशु परिचर की तो उनके पास पहुंचाने का काम आपका, लिंक को शेयर करने का काम आपका है। एक बात बोल देता हूं, राजस्थान जीके मैंने निःशुल्क यूट्यूब पे करवा दिया है, पशुपालन की क्लासें चल रही है, साइंस की क्लासें चल रही है, सामाजिक अध्ययन की क्लासें चल रही है और अब गणित की भी क्लासें आपकी चलेगी यूट्यूब पर। दोस्तों बिल्कुल निःशुल्क, घर पे बैठे तैयारी आप कर सकते हैं। सबसे पहला काम होगा वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करने का, तो जल्दी से सभी साथी ये काम सबसे पहले कर दे दोस्तों। चलिए दोस्तों, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, आपकी स्क्रीन पे पहला क्वेश्चन आ गया है। बहुत आसान सा क्वेश्चन है, जीरो लेवल से, देखिए जीरो से शुरू करेंगे और जीरो से हमें इस प्रकार बढ़ना है कि हम सौ प्रतिशत कर लें, इसलिए छोटा सा क्वेश्चन आपके लिए लेकर आया हूं। आप देखोगे तो आप भी इसका उत्तर आसानी से निकाल पाओगे। समझ गए दोस्तों? तो चलिए दोस्तों इसको शुरू करते हैं, बहुत आसानी से शुरू करेंगे। तीन सौ अड़तालीस का छियासठ दशमलव दो बटा तीन प्रतिशत क्या होगा? तो पहले देखिए तरीका, अगर ये मिश्र भिन्न है, इसको साधारण भिन्न में अगर हम लिखेंगे छियासठ सही दो बटा तीन, तो क्या लिखेंगे? छियासठ को तीन से गुणा करो एक सौ अंठानवे, एक सौ अंठानवे में प्लस दो कर दो दो सौ, तो इसको हम लिख सकते हैं दो सौ बटा तीन प्रतिशत, यही होगा। अब सीधा सा है कि हमें निकालना कैसा है, तीन सौ अड़तालीस का क्या करना है, तीन सौ अड़तालीस का ये रहा आपका दो सौ बटा तीन, निकालना क्या है प्रतिशत। तो जैसे ये प्रतिशत हटाएंगे तो प्रतिशत हटाते ही एक बटा सौ लग जाएगा।
प्रतिशत जैसे ही चिन्ह को आप हटाओगे इस चिन्ह को तो क्या लग जाएगा? एक बट्टा सौ। अब इसको सोल्व कर दो और जो उत्तर आए वो इन ऑप्शनों में से आपको उठा लेना है। समझे आप यहां से? कोई बड़ी कठिन काम नहीं है अगर दिमाग आप यहां पर लगाते हैं तो दोस्तों। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, इसको सोल्व करते हैं, इसको हल करते हैं। तो देखिए 100 से 200 कितनी बार कटा? दो बार। तीन का भाग 348 में हम देंगे एक बार, तीन में एक बार गया, चार में एक बार गया, बचा एक अठारह में छह बार गया, 116। अब 116 को कर देना है आपको किससे गुणा? दो से गुणा। मान क्या आया मित्रों यहाँ पे? 232। क्या ऑप्शन में 232 दिखाई दे रहा है? दिखाई दे रहा है। डी ऑप्शन सही रहेगा। पहला और जीरो लेवल वाला क्वेश्चन है ये। अब मैं सीधा ये लेकर आता कि 348 का 20% कितना होगा, तो वो नहीं, मैंने यहाँ पे थोड़ा इसको कठिन बनाने के लिए एक मिश्र भिन्न चुनी जिससे आपको आसानी से समझ में आए दोस्तों। तो पहला क्वेश्चन शायद आप सभी साथियों को समझ में आ गया होगा, पहला तरीका आपको समझ में आ गया होगा। आगे चलिए दूसरा क्वेश्चन उठाइए। जीरो से हीरो बनाकर रख दूंगा अगर प्रतिदिन क्लास अटेंड करोगे। 500 का छह बटा सात का बयालीस प्रतिशत का पैंतीस प्रतिशत होगा। बहुत सारे क्वेश्चन एक क्वेश्चन में सरल करवा दूंगा मैं आपको, सीधा तरीका लिख रहा हूं। देखिए जहां पर भी का लगे ना गुणा का चिन्ह लगा देना। सबसे पहले 500 का है गुणा छह बटा सात का गुणा बयालीस, बयालीस प्रतिशत का चिन्ह हटाएंगे तो ये बटा में सौ लगा दिया, सौ इंटू का गुणा लगा दिया पैंतीस, पैंतीस में से प्रतिशत का चिन्ह हटाएंगे तो बट्टा में सौ। इसको कर लो सोल्व, उत्तर आ जाएगा आपका। नहीं आए तो मेरे को बोल देना। क्या कुछ समझ में आया यहां पे? यह तरीका होता है दोस्त आसानी से हर एक क्वेश्चन को हल करने का। आसानी से हर एक क्वेश्चन को इस तरीके से हम हल कर सकते हैं दोस्तों। जो भी तरीका बताऊंगा बेहतरीन तरीका बताऊंगा। चलो इसको हल करते हैं। सौ है तो दो जीरो से ये दो जीरो कट हो गए, हुए या नहीं हुए? हो गए, हो गए ना मित्रों। अब देखिए एक बार थोड़ा ध्यान से देखिए, सात का भाग, सात का भाग मैं देता हूं पैंतीस में, कितनी बार जाता है? पांच बार। पांच से मैं सौ को कट करता हूं तो कितनी बार? बीस बार। फिर पांच से मैं सौ को कट, सॉरी बीस को कट करता हूं तो कितनी बार? चार बार।
हुआ या नहीं हुआ बताओ, बोल के तो बता देना एक बार, हुआ या नहीं हुआ? हुआ ना दोस्तों, ये अभी भी अटका हुआ है मैटर। दो का भाग इसमें देंगे तो दो बार, दो का भाग इसमें देंगे तो इक्कीस बार, दो का भाग छह में देंगे तो तीन बार। अब बचा क्या, तीन और इक्कीस, तो क्या करना है, तीन को गुणा इक्कीस से कर देना है। मान क्या आ गया आपका, तिरसठ आ गया। क्या ऑप्शन में कहीं पे तिरसठ दिखाई दे रहा है? दे रहा सर, ये रहा ए ऑप्शन वाला। तो सिंपल सा है ना तरीका, कठिन तो नहीं है। बस आपको करना क्या, एक बार देखो फिर दूसरी बार देखो ना, तो अपने नोट्सों में इसी प्रकार इसको लिखते जाओ। इस वीडियो को आपने प्यार दे दिया, इस वीडियो को फैला दिया ना, तो मान के चलो कि इससे बेस्ट तरीका लेकर आ जाऊंगा हर एक टॉपिक का। और मैथ के जो 35 क्वेश्चन आएंगे ना, 35 में से आपके 32 क्वेश्चन सही करवा दूंगा। देखो पूरे की गारंटी मैं नहीं लेता हूं, लेकिन तीन क्वेश्चनों को छोड़ो, 32 क्वेश्चन सही करवा दूंगा, सिलेक्शन कोई रोकेगा नहीं आपका। समझ गए? ये हो गए दूसरा। चलिए तीसरा क्वेश्चन आपके सामने लेकर आने का प्रयास है मेरा। छोटा सा क्वेश्चन है, x का x प्रतिशत बराबर उनपचास हो तो x का मान होगा। बहुत ही छोटा है, बहुत ही छोटा क्वेश्चन है। करें तो देखिए, x का इंटू x प्रतिशत का चिन्ह हटा दो, बट्टे में आ जाएगा सौ बराबर है उनपचास। यही है ना दोस्तों। अब देखिए, अब देखिए यहां से x इंटू एक्स बट्टा सौ, तो x इंटू एक्स क्या हो जाएगा, x स्क्वायर हो जाएगा, बट्टा सौ बराबर उनपचास। ये सौ आपका इधर जाएगा तो ऊपर चला जाएगा गुणा में, तो मान क्या बन जाएगा, एक्स स्क्वायर बराबर उनपचास सौ बन गया। क्या इसको हम इस प्रकार भी लिख सकते हैं, x बराबर रूट उनपचास सौ लिख सकते हैं। रूट अनरूट लगा हुआ है यहां पे, वर्गमूल आपको निकालना है। उनपचास का कितना होता है, सात होता है, और डबल जीरो का एक जीरो, तो x का मान कितना आ गया, सत्तर। तो x का मान क्या आ गया आपका, सत्तर आ गया। क्या ऑप्शन में कहीं पे सत्तर है? ये रहा सी वाला। तो देखिए जब मैं समझा रहा हूं तो आपको डेढ़ से दो मिनट का समय लगा रहा हूं। अगर आप इसी प्रकार के कुछ क्वेश्चन सोल्व करोगे तो आपको मात्र पंद्रह से बीस सेकंड का समय लगेगा और आपको एक मिनट से अधिक समय इस प्रश्न के लिए दिया जाएगा। ये मान के चलो सवा मिनट मिलेगा एक मैथ के सवाल के लिए, और मैं पंद्रह बीस सेकंड में आपका उत्तर बता रहा हूं।
तीन टाइप के क्वेश्चन तो करवा दिए, थोड़ा सा कठिन लेता हूं, सरल ही सरल लेंगे तो फिर आप बोलोगे कि सर आप तो बहुत सरल क्वेश्चन करवा रहे हो। तो चलिए थोड़ा सा कठिन लेता हूं अगला क्वेश्चन, चौथा क्वेश्चन जो आपकी स्क्रीन पे आ गया होगा, देख लीजिए। किसी संख्या में से उस संख्या का 40% घटा देने पर 30 प्राप्त होता है, तो वह संख्या क्या है? मैं देखिए कोई संख्या है उसको हमने मान लिया, क्या माना वह संख्या, माना मैथ है और माना नहीं तो क्या किया, तो माना संख्या, संख्या क्या रहेगी, हमने मान ली x, ये रही x। चलो यहां से सोल्व करते हैं। किसी संख्या में से, तो ये रही आपकी संख्या, में से उस संख्या का 40% घटा देने पर, तो संख्या का 40% आपको क्या करना है, घटाना। संख्या का 40% घटाना है, तो 40% हटाएंगे तो बट्टा में 100, घटा देने पर प्राप्त क्या हुआ हमें, 30 प्राप्त हुआ है। प्राप्त क्या हुआ मित्रों, 30 प्राप्त हुआ। आया कुछ समझ में यहां पे? चलो आगे बढ़ो, देखो ध्यान से, सब आ जाएगा। अब इस संख्या को क्या मैं इस प्रकार भी लिख सकता हूं, x माइनस चालीस एक्स बट्टा सौ बराबर तीस, क्या लिख सकता हूं इस प्रकार? लिख सकता हूं। आगे और देखो यहां से, अब देखो यहां से, यहां से हमने एलसीएम लिए 100, तो सौ एक्स माइनस चालीस एक्स बट्टा सौ हो जाएगा, होगा या नहीं होगा? इस प्रकार लिख सकते हैं क्या इसको, सौ एक्स माइनस चालीस एक्स, सौ एक्स माइनस चालीस एक्स बट्टा सौ बराबर तीस, लिख सकते हैं या नहीं लिख सकते हैं? लिख सकते हैं। आगे चलो, थोड़ा सा आगे और बढ़ो इसमें। अब देखो यहां पे 100 में से 40 है तो कितने बचे, कितने बचे मित्रों, कितने बचे, साठ एक्स बट्टा सौ, यही बचे ना, बराबर क्या है, तीस है, बराबर क्या है, तीस है। अब देखिए आगे मत बढ़ जाना, थोड़ा यहीं पे रुकना, यहीं पे रुकना है आपको। करना क्या है, 20 का भाग देते हैं इसमें, तो कितनी बार जाता है, तीन बार। इसमें कितनी बार गया, पांच बार, तो थ्री एक्स, तीन बट्टा पांच एक्स बराबर आ गया हमारा तीस। अब देखिए यहां से तीन से तीस भी तो कट रहा है ना, दस बार, ये पांच आपका इधर जाएगा तो x बराबर दस इंटू पांच यानी कि पचास। क्या आपके जो ऑप्शन दिए गए हैं उनमें पचास दिया हुआ है, कहीं पे दिया हुआ है ना, ये रहा। कितनी मिनट लगी, दो मिनट मैंने जो समझाया है उसमें लगी है। अगर आप सोल्व करोगे तो बहुत स्पीड के साथ सोल्व करोगे।
आ गया समझ में? ये थोड़ा सा कठिन वाला क्वेश्चन था, लेकिन हमें तो सर बहुत कठिन उत्तर बताने हैं, हमें तो कठिन से कठिन क्वेश्चन करवाओ। कठिन नहीं करवाऊंगा, एक ऐसा क्वेश्चन लेकर आ रहा हूं, पांचवा क्वेश्चन, जो किसी भी भर्ती में बैठ जाना, मान के चलो कि हर दूसरी भर्ती में पूछा ही जाता है वैसा क्वेश्चन। तो सर वो कैसा है, ये लो, ये आपका रहा। किसी संख्या के 60% में से 60 घटाने पर 60 प्राप्त हो तो वह संख्या कौन सी है? किसी संख्या के 60% में से, किसी संख्या है उसका 60% है, तो संख्या मान ली हमने x, x का 60% प्रतिशत को हटाया, नीचे 100 लग गया, 100 लग जाएगा नीचे, इसमें से घटाना क्या है 60, प्राप्त क्या होगा 60। यही तो आपका प्रश्न कह रहा है। अब इसको हल कर लो, इसको हल कर लिया तो आपका उत्तर आ गया। तो चलो हल करते हैं। क्या मैं इसको इस प्रकार लिख सकता हूं? ये देखिए 20 से 3 बार, ये 20 से 5 बार, तो तीन बट्टा पांच एक्स बराबर ये 60 है और ये 60 है, इधर आएंगे तो प्लस के हो जाएंगे, और 60 प्लस 60 120 हुए या नहीं हुए? हुए ना मित्रों। 3 का भाग 120 में कितनी बार जाएगा? 40 बार जाएगा, जाएगा ना मित्रों, जाएगा। ये 5 आकर इधर हो जाएगा गुणा, तो 40 इंटू पांच कितना होगा? एक्स बराबर 200। क्या ऑप्शन में 200 है? है सर, पहला ही ऑप्शन है आपका। ऐसा क्वेश्चन है ना, हर दूसरी भर्ती में पूछा जाता है, जहां पर गणित वहां पर दूसरी भर्ती में ऐसा क्वेश्चन प्रतिशत से जरूर पूछा जाता है। आया मित्रों? अगला क्वेश्चन थोड़ा सा, चलो हमें जॉब लगनी है, जॉब लगने के बाद आपके क्या आएगी? सैलरी, वेतन आपको मिलेगा। तो वेतन से जुड़ा हुआ छठवां क्वेश्चन लीजिए आप, ये रहा। एक व्यक्ति अपनी मासिक आय का, आपकी मासिक आय का 17% बचत करता है। यदि उसका मासिक खर्च, देखिए बचत तो 17% कर रहा है, बचत 17% कर रहा है, तो खर्च कितना हो गया? 83% हो गया। और उसका मासिक खर्च कितना दिया है? 83% हमें दिया है 4980 के बराबर दिया ना सर, दिया ना। तो 83% है 4980 के बराबर, यही चीज है। लेकिन इसको सोल्व कैसे करना है कि उसकी जो वेतन है वो है एक्स, उसका सत्रह परसेंट तो उसने बचत कर ली, बचा कितना? तिरासी। तो ये तिरासी प्रतिशत का चिन्ह हटा दो, बट्टे में लिख दो सौ प्रतिशत की जगह। तो एक्स का अगर हम तिरासी प्रतिशत निकालते हैं तो उसका जो खर्च है वो है कितना? तिरासी प्रतिशत चार हजार नौ सौ अस्सी आ गया आपका उत्तर। अब आपको हल करना है, देखते हैं, करो, सिंपल है, कोई दिक्कत वाला क्वेश्चन नहीं है, आराम से आप इस क्वेश्चन को हल कर सकते हो। समझे आप? यहां पे सिंपल क्वेश्चन है, कोई दिक्कत वाला क्वेश्चन नहीं है। तो चलो थोड़ा सा मैं सहयोग करता हूं, थोड़ा सा आप सहयोग करो, उत्तर अपने आप आ जाएगा दोस्तों। तो देखिए यहां पे समझना, सीधा उत्तर बता दो या आगे चलो, तो चलो शॉर्ट जितना हो उतना करता हूं। तिरासी से अगर चार हजार छह सौ अस्सी, चार हजार नौ सौ अस्सी में तिरासी का भाग देंगे तो साठ बार जाएगा, देखकर देख लो। तिरासी का सिर्फ चार सौ अंठानवे में भाग दो, छह बार जाता है तो जीरो का जीरो आ जाएगा। अब करना क्या है, एक्स सौ को ले जाकर इससे गुणा कर दो तो सौ इंटू साठ छह हजार का ऑप्शन में है ये रहा, बी ऑप्शन देख लो आपका। हुआ या नहीं हुआ? क्वेश्चन को पढ़ा तो सर बहुत हार्ड लगा, लेकिन सर आपने तो दो ही लाइन में पूरा उत्तर बता दिया। यही तरीका है दोस्तों, और यही तरीका से पूरे की पूरी मैथ पढ़ा दूंगा। आपका सपोर्ट, आपका प्यार मुझे चाहिए। इस वीडियो को हर एक पशु परिचारक जो बनना चाहता है परिचारक, उसके पास पहुंचाने का काम है। कमेंट करके बताते जाओ कि सर मैंने इतने मित्रों को शेयर किया, मैंने इतने मित्रों को शेयर किया। अगला क्वेश्चन, दस क्वेश्चन है पूरे। सातवां क्वेश्चन, ये तो बहुत सरल आ गया। देखिए, यदि x का 48 परसेंट y के 80 परसेंट के बराबर है, तब x और y का जो मान, जो अनुपात है वो आपको बताना है। है बहुत सिंपल, करना है आपको। देखिए क्या कहा है, x का 48 प्रतिशत, प्रतिशत का चिन्ह हटा के बट्टा में बराबर किसके हैं, y के 80 प्रतिशत के बराबर है। प्रतिशत का चिन्ह हटा के बट्टे में लिख दिया 100। करना क्या है, यहां से सोल्व करना है। सोल्व करोगे तो उत्तर मिलेगा। अब देखिए ये 100 से 100 तो कट गया, कटा या नहीं कटा बोल के बता दो, कटा या नहीं कटा? कटा। यहां पे क्या है अड़तालीस एक्स, यहां पे क्या है अस्सी वाई, अस्सी वाई है ना, यहां पे अस्सी वाई ही है ना। तो देखिए अब क्या करना है आपको, अब दोनों संख्याओं में किस संख्या का भाग जा रहा है? आठ का दो, आठ छंग अड़तालीस, आठ टू की दस बार जाएगा तो आठ टू दस का भाग, आठ का अस्सी में आठ का भाग दस बार। मान क्या आया? छह एक्स बराबर दस वाई, छह एक्स बराबर दस वाई। क्या और भी कट हो रहा है? ये हो रहा है ना दो से, दो का भाग दो तीन बार, दो का भाग दो पांच बार, क्या आया? थ्री एक्स बराबर फाइव वाई, थ्री एक्स बराबर फाइव वाई। तो यहां से एक्स का मान तो है पांच, वाई का मान है तीन, तो लिख दो एक्स अनुपात वाई बराबर पांच अनुपात तीन। यह रहा आपका। थोड़ा सा बड़ा किया है क्वेश्चन को, जबकि उत्तर इसका तीन कथनों में तीन लाइनों में आ रहा था, थोड़ा सा मैंने बड़ा कर दिया क्योंकि हर एक चीज अच्छी तरह समझ में आए। और पांच अनुपात तीन ऑप्शन उठाओ तो डी ऑप्शन आपका सही है। यहां पे कौन सा है? D option. चले अगले क्वेश्चन में, तो यह रहा आपका आठवां क्वेश्चन। यह थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है, इसको समझना क्या कह रहा है। एक कर्मचारी के वेतन में 40% की कमी कर दी जाती है। सीधा बताऊंगा, ट्रिक बताऊंगा, ऐसा क्वेश्चन बहुत बार एग्जामों में आया भी है। हमने वेतन मान लिया सौ रुपए, देखना आराम से, वेतन है सौ रुपए, चालीस प्रतिशत की कमी, तो सौ का चालीस कितना होगा? चालीस ही होगा, तो चालीस की कमी कर दी, कितना बचा? साठ रुपए। तो एक कर्मचारी का जो वेतन सौ रुपए था उसमें चालीस प्रतिशत की जो कमी की तो उसका वेतन अब कितना हो गया? साठ रुपए हो गया। थोड़ा सा समय बीता, कर्मचारी ने काम किया प्यारा, तो मालिक ने क्या किया? पचास प्रतिशत की वृद्धि कर दी। तो अब जो यह वृद्धि हो रही है ना आपकी, अब यह वृद्धि यहां पर हो रही है। अब वृद्धि कहां पर हो रही है आपकी? यहां पर हो रही है। कहां पर हो रही है? साठ में। तो यहां पर हो रही है ना वृद्धि, दो मिनट। तो देखिए साठ का में पचास परसेंट वृद्धि की है तो साठ का पचास परसेंट कितना होगा? साठ का पचास परसेंट तो तीस होगा, ये दो बार, दो का भाग तीस। तो साठ में उसने तीस रुपए बढ़ा दिए, तो साठ प्लस तीस, अब उसका वेतन कितना हो गया? नब्बे हो गया। तो जो वेतन उसका सौ रुपए था अब कितना हो गया? नब्बे रुपए हो गया। तो उसे कितने प्रतिशत की हानि हुई है? तो सौ में से नब्बे को घटाएंगे तो दस आएंगे, और दस को अगर हम प्रतिशत का रूप देंगे तो सौ से निकाल रहे हैं, तो दस का प्रतिशत का रूप देने की जरूरत ही कहां है, दस प्रतिशत ही आएगा, आएगा ना।
तो ये रहा आपका दस बटा सौ में से दस इंटू सौ निकाल लो, सौ में से सौ गया तो कितना आ गया, दस प्रतिशत आ गया। ऑप्शन ए सही रहेगा। तो हानि हुई है उसको दस प्रतिशत की, यहां पे उसे क्या हुई है, हानि। वापस देख लो इसको निकालने का। देखिए जो वेतन था वो था सौ रुपये, चालीस प्रतिशत की उसने कमी कर दी, तो चालीस प्रतिशत, सौ का चालीस प्रतिशत कितना होगा, चालीस ही होगा, तो वेतन कितना हो गया, साठ हो गया। अब क्या किया उसने, साठ में वापस पचास परसेंट की बढ़ोतरी कर दी, तो पचास परसेंट कितना हो जाएगा, पचास परसेंट कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा। मतलब साठ रुपए में तीस रुपए वापस जोड़ दिए, तो अब उसको कितने मिलने लगे, नब्बे। तो शुरू में तो उसको सौ मिल रहे थे, अब उसको मिल रहे नब्बे, तो कमी कितनी हुई, हानि कितनी हुई, तो सौ माइनस नब्बे बराबर दस रुपए की, सौ के हिसाब से दस रुपए की हानि हुई, और प्रतिशत के हिसाब से देखें तो दस प्रतिशत की उसे क्या हो गई, हानि हो गई। आ गया समझ में? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन में, अगला क्वेश्चन, यदि प्रकाश की आय, यदि प्रकाश की आय आनंद की आय से पच्चीस प्रतिशत अधिक हो तो आनंद की आय प्रकाश की आय से कितने प्रतिशत कम है? देखना हमें सबसे पहले देखिए प्रकाश की आय आनंद की आय से, तो हमने आनंद की जो आय है ना वो मान ली सौ रुपये। कितनी मान ली, सौ रुपये। तो प्रकाश की आय, प्रकाश की आय यहां से हम निकालेंगे तो कितनी हो जाएगी, पच्चीस प्रतिशत अधिक है तो सौ का पच्चीस प्रतिशत, सौ प्लस पच्चीस, सौ का पच्चीस प्रति पच्चीस होगा तो सौ में जोड़ देंगे एक सौ पच्चीस। आया या नहीं आया? आया ना दोस्तों। दोनों में अंतर कितना है, अंतर कितनी का है, पच्चीस रुपए का। कितने का आया, पच्चीस रुपए का अंतर आया। अब हमें पूछा क्या है कि आनंद की आय प्रकाश की आय से कितने प्रतिशत कम है? आनंद की आय, तो आनंद की आय प्रकाश की आय से कितने प्रतिशत कम है, पच्चीस। अब प्रकाश की आय से, तो प्रकाश ही आधार बनाना है, एक सौ पच्चीस बट्टा सौ इंटू सौ, पच्चीस से पांच बार और पांच से ये बीस बार, तो ये रहा आपका बीस प्रतिशत। देखना जो प्रकाश की आय है ना वो तो आनंद की आय से एक सौ पच्चीस प्रतिशत अधिक है, लेकिन हमें पूछा है कि आनंद की जो आय है ना वो प्रकाश की आय से कितने प्रतिशत कम है, बीस प्रतिशत कम है। बी ऑप्शन है यहां।
क्वेश्चन तो बहुत कठिन था सर, आपने तो यहां पे तीन ही लाइन बनाई और उत्तर निकाल के हमारे सामने रख दिया। दस क्वेश्चन करवा रहा हूं आज प्रतिशत के। इसको सपोर्ट, इसको शेयर, इसको लाइक आपने किया ना, तो नेक्स्ट क्लास में इसी प्रकार प्रतिशत के और करवाऊंगा अभी क्वेश्चन दस क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चन करवा दूंगा, इतने क्वेश्चन करवा दूंगा हर टॉपिक के कि एग्जाम में उनसे ही छपके आ जाएंगे आपके। थोड़ा छोटा सा एक क्वेश्चन और बचा है जो आपके सामने और रख देता हूं, दसवां है, सिंपल, उत्तर आपको बताना है। दो संख्याओं का अनुपात है पांच अनुपात चार, समझिए। पहली संख्या का चालीस प्रतिशत, समझना यहां पे, इसको छोड़ दो पहले पांच अनुपात, पहली संख्या है पांच, हम पांच ही मान लेते हैं यहां पे, या एक्स कर दूं तो पहली संख्या हमने मान ली पांच एक्स, समझ गए। यहां से दोनों संख्याओं को हम लिख सकते हैं पांच एक्स और चार एक्स। पहली संख्या है पांच एक्स, उसका चालीस प्रतिशत, प्रतिशत हटाया सौ कितना है बारह। यहां से एक्स का मान निकाल लो, यहां से एक्स का मान निकालो, आगे मत बढ़ो, पहले जो क्वेश्चन कह रहा वो ही करते जाओ आप, कुछ समझे। यहां से जीरो से जीरो कट हो गया, चार से तीन बार कट हो गया, हो गया ना मित्रों। अब देखिए पांच से ये दो बार कट हो गया, दो इधर गया तो तीन इंटू दो, तो एक्स का मान कितना आ गया छह। अब देखिए यहां से दोनों संख्या निकाल लो, निकालो, पांच इंटू छह कितना होगा तीस, चार इंटू छह कितना होगा चौबीस, यही हुआ ना। यह अभी अनुपात में इसको कट करो, कट करो, अनुपात में है, किसका भाग जा रहा दो का, पंद्रह अनुपात बारह आया कुछ। अब देखिए पहली संख्या पंद्रह है, दूसरी संख्या बारह है, और भी कट हो रही है अभी, और भी कट हो रही है, लेकिन ऑप्शनों के अकॉर्डिंग चलो मित्रों। ऑप्शन में दूसरी संख्या क्या है, ये रही, दिखाई दे रहा बारह, और देखिए सी में बारह है, तो ऑप्शनों के अकॉर्डिंग है, जबकि इसमें अभी भी तीन का भाग जा रहा है, तीन का भाग जाएगा तो यह आ जाएगा, ऑप्शनों के अकॉर्डिंग ही है उसमें, और कुछ नहीं दिया गया है। बाकी जो आपने निकाला है उसके अकॉर्डिंग अगर आप क्वेश्चन को करोगे तीस अनुपात चौबीस आना चाहिए था, लेकिन ऑप्शन को घुमाकर रखा गया इस क्वेश्चन में। एलडीसी में आया हुआ क्वेश्चन है ये, सिर्फ एलडीसी में आया हुआ तो आपको करवाया। तो कुल मिला के दस क्वेश्चन प्रतिशत से रिलेटेड, परसेंटेज से रिलेटेड आपको करवा दिए। आपका प्यार, आपका सपोर्ट बताना कि आज की क्लास आपको कैसी लगी। अगर पसंद आई है ना तो कम से कम पांच से पच्चीस मित्रों तक शेयर करो, फैला दो इस वीडियो को आज वाले को।
और पशु परिचर के कंप्लीट नोट्स, गणित के नोट्स में नहीं करवाऊंगा, बाकी सुन लेना। राजस्थान जी के, सामाजिक अध्ययन, विज्ञान और पशुपालन के नोट्स Kuchaman Online Classes ऐप पर उपलब्ध है, वहां से जाकर आप प्राप्त कर सकते हो। प्यारे मित्रों को धन्यवाद इस वीडियो पर आने के लिए, अधिक से अधिक शेयर करने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत।